हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rasoi Recipe में। दीपावली पर सभी के घरों में ढेर सारी मिठाइयाँ बनती हैं और फिर चाशनी भी बच जाती है। तो आज हम बनाएंगे बची हुई चाशनी से एकदम नई रेसिपी, जिसे बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे और बनने के बाद ये बेहद टेस्टी लगती है, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइए। तो चलिए बनाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल में एक कटोरी आटा लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच हल्का गुनगुना किया हुआ घी। यहाँ पे चाहें तो आप तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी से अगर आप मोयन लगाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो हमें यहाँ बहुत बहुत ही कम घी डालना है, दो या तीन चम्मच बस। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें ये मेरी रसगुल्ले की बची हुई चाशनी है, इसमें थोड़ी-थोड़ी चाशनी आप ऐड करें और इसी से हमें अपना डो तैयार करना है। तो इसी तरह से इसको मिलाते जाएं चाशनी को आटे में और इसी से हम अपना डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा करके डालें जिसमें हमारा डो एकदम परफेक्ट बने और सॉफ्ट डो बनके तैयार होगा। तो एक कटोरी आटा में लगभग आधा कटोरी से थोड़ी सी ज़्यादा हमें चाशनी लगी है। यहाँ पे बिल्कुल भी आपको पानी ऐड नहीं करना है, जितनी आपके पास चाशनी हो उसी के हिसाब से आप इसमें आटा लें। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा सॉफ्ट डो बनके तैयार हो गया है, हमारा आटा तैयार है। और अब हम इसको ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारा आटा रेस्ट के लिए रखा है, यहाँ पे हम थोड़ी सी काजू बादाम या जो भी आप डालना चाहें ड्राई फ्रूट्स उसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चार पांच बादाम, चार पांच काजू और थोड़ा सा नारियल लिया है। आप चाहें तो डेसिकेटेड कोकोनट आता है जो, वो भी डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं था, मैंने तो यहाँ पे छोटा सा गोला रखा था, उसी का पीस कट करके उसको कद्दूकस कर लिया है। तो थोड़े से काजू बादाम और गरी का गोला। अब हम इन सबको थोड़े से घी में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना, हल्का सा जैसे ब्राउन कलर आएगा ना तो हमें इसे प्लेट में निकाल लेना है। तो ये देखिए हमारे ड्राई फ्रूट्स सिक गए, इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। और इसी बचे हुए घी में हम डालेंगे अपना नारियल और उसको भी हल्का सा सेक लेंगे। तो देखिए ये मैंने कद्दूकस किया हुआ नारियल डाल दिया और इसको भी हम हल्का सा सेक लेंगे। और ये हमने प्लेट में तीनों चीज़ें निकाल ली हैं। अब इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच मिल्क पाउडर। आप यहाँ पे क्वांटिटी घटा बढ़ा सकते हैं, जैसा आपके पास चाशनी बचा हो, जितना आपको बनाना हो उसके हिसाब से। और जितना आपने मिल्क पाउडर डाला है उतनी ही इसमें पिसी हुई चीनी डाल दें और इन सब चीज़ों को अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो ये हमारी फिलिंग भी बनके तैयार है और यहाँ पे हमारा आटा भी सेट हो गया है। तो एक बार चेक कर लेते हैं और इसको अच्छे से अब हम इसकी लोई कर लेंगे। तो यहाँ पे चार लोई बन के तैयार है और अब हम इसको बड़ी सी एक पूड़ी बेल लेंगे जिसे हमें ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा मोटा हो। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। पूड़ी बेलने के बाद आप किसी भी ढक्कन या ग्लास की कटोरी कटोरी जो भी आपके पास हो उससे छोटे छोटे पीस में कट कर लें पूड़ी और एक पूड़ी पे ये फिलिंग रख के ऊपर से दूसरी पूड़ी रखकर इसको प्रेस करते हुए चिपका लें। अगर आपकी पूड़ी न चिपके तो आप थोड़ा सा पानी लगा सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इसी तरीके से सारी पूड़ी मैंने तैयार कर ली है। देखिए, हमें थोड़ी थोड़ी फीलिंग रख के और ये इस तरीके से इसको बंद करके सारी पूड़ी तैयार कर ली और एक फोक की सहायता से चारों तरफ से इसको इसी तरीके से प्रेस करते हुए दबाते हुए दोनों तरफ से हमें इसी तरीके से बना लेना है, जिससे हमारी पूड़ी अच्छे से बंद हो जाएगी और बहुत ही सुंदर सी डिज़ाइन भी आ जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से हमें बना लेना है। थोड़ी सी फिलिंग रखेंगे और अच्छे से ऊपर से दूसरी पूड़ी रखेंगे। इस तरीके से बहुत ही आसानी से ये आपकी रेसिपी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से सारी तैयार कर ली है और अब इसको हम करेंगे फ्राई। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था और अब इसको धीमी आंच पे हमें फ्राई कर लेना है। जब तक एक तरफ से अच्छे से सिक नहीं जाए आप इसे टच मत कीजिए, बहुत ही हल्के हाथों से हमें इसे पलटना है, नहीं तो ये टूट जाएगी क्योंकि ये चाशनी से बना हुआ है। तो इसी तरीके से धीमी आंच पे हमें सारी पूड़ियाँ अपनी तल लेनी है। ये बहुत ही टेस्टी बनती हैं, आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए। ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी, क्योंकि हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स डाले हुए हैं। तो आपको मैं एक तोड़कर दिखाती हूँ ये कितनी टेस्टी, देखने में जितनी टेस्टी है खाने में उससे भी ज़्यादा। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइए। Thank you.